Hey learners, welcome back to my channel. आज की video में हम डिस्कस करने वाले हैं एक प्ले को जिसका नाम है gorboduc. इसे Thomas Norton and Thomas Sackville ने कोलैबोरेट करके लिखा था। इस प्ले को जियोफ्री ऑफ मॉनमाउथ की हिस्टोरिया रेगम ब्रिटेन से लिया गया है, जिसमें उन्होंने ब्रिटेन के डिफरेंट किंग्स की हिस्ट्री बताई है। इस प्ले को सबसे पहले 1565 में एंड सेकेंड टाइम 1570 में एंड इसके थर्ड एडिशन को 1590 में पब्लिश किया गया था एंड इसे क्वीन एलिजाबेथ वन के सामने भी परफॉर्म किया गया था। इस प्ले को First Englishtragedy माना जाता है एंड इसे ब्लैंक वर्स में लिखा गया था, तो ये first English tragedy in blank verse भी है। ये प्ले सेनेकन ट्रेजेडी से इन्फ्लुएंस्ड है। सेनेका एक रोमन राइटर थे जो कि अपनी ट्रेजेडीज़ के लिए बहुत फेमस थे एंड उनके ही ट्रेजिक मॉडल्स को फॉलो करता है ये प्ले। सेनेका रिवेंज ट्रेजेडीज़ लिखते थे एंड ये प्ले भी एक रिवेंज ट्रेजेडी ही है। इसे 1561 एंड 62 के अराउंड लिखा गया था एंड इसे gorboduc के अलावा the tragedy of Gorboduc and the tragedy of Ferrex and Porrex भी कहा जाता है। तो अब हम इसकी स्टोरी पे आते हैं। gorboduc ब्रिटेन का किंग है एंड वो अपनी डेथ से पहले अपने किंगडम को अपने दोनों सन्स में डिवाइड कर देना चाहता है। फेरेक्स उसका ओल्डर सन है एंड पोरेक्स यंगर। तो वो ये प्लान करता है कि फेरेक्स को वो अपने किंगडम का साउदर्न पार्ट दे देगा एंड पोरेक्स को नॉर्दर्न। इस डिवीज़न में वो किसी को भी फेवर नहीं कर रहा, वो अपने दोनों बेटों को इक्वल समझता है। बट उसकी वाइफ क्वीन वेडेना बड़े बेटे फेरेक्स से थोड़ा ज़्यादा प्यार करती है। तो किंग इस बारे में अपने काउंसलर्स एंड एडवाइज़र से बात करता है। उसका एक एडवाइज़र अरोस्टस तो उसके प्लान को पूरा सही बताता है, लेकिन उसका एक काउंसलर यूब्यूलस उसके इस प्लान को सही नहीं मानता एंड वो उसे कहता है कि इस प्लान के कॉन्सिक्वेंसेस बुरे हो सकते हैं। वो उसे ये भी समझाते हैं कि पहले पहले तो वो दोनों तुम्हारी बातें पूरी मानेंगे, लेकिन ग्रेजुअली वो उसकी एडवाइस लेना बंद कर देंगे जब पावर उनके हाथ में आ जाएगी। अपनी इस वार्निंग को और मजबूत करने के लिए वो लोग एक स्टोरी सुनाते हैं, एक एग्जांपल देते हैं दो कज़न्स की। क्यूनडैग एंड मॉर्गन नाम के दो कज़न्स थे जो दोनों इकट्ठे मिलकर ब्रिटेन को रूल करते थे, लेकिन धीरे धीरे उनमें डिफरेंसेस ग्रो हो गए, जिसकी वजह से वो दोनों एक दूसरे के अगेंस्ट हो गए। और ऐसे ही पावर हासिल करने के लिए एक दिन क्यूनडैग ने मॉर्गन को मार डाला। उन लोगों के मन में एक डर था कि कहीं फेरेक्स एंड पोरेक्स के साथ भी कुछ ऐसा ना हो जाए। किंग gorboduc उनकी पूरी बातें सुनता है एंड उन्हें इस एडवाइस के लिए thanks भी कहता है, लेकिन वो कहता है कि मैंने फाइनली अपना मन बना लिया है कि मैं किंगडम को डिवाइड करके रहूँगा। तो अब किंग अपने दो trusty counsellors Porrex and Ferrex के पास भेजता है ताकि वो उन दोनों को ये सब बातें समझा सकें।
तो फेरिक्स के पास जाता है डॉर्डन, लेकिन उसकी बातों का फेरिक्स पे कुछ खास असर नहीं होता। असर इसलिए नहीं होता क्योंकि उसका सर्वेंट हरमोन उसे पहले ही भड़का देता है। तो वो फेरिक्स को इतना ज़्यादा इंस्टिगेट करता है कि तुम्हारा यंगर ब्रदर पोरेक्स तुम्हारे अगेंस्ट ज़रूर कोई कॉन्स्पिरेसी रच रहा होगा, वो ज़रूर एक दिन तुम्हारे किंगडम पे अटैक करेगा। तो ये सब बातें सुनकर फेरेक्स को सच में ये लगने लग जाता है एंड वो पोरेक्स के अटैक से बचने के लिए सीक्रेट प्रेपरेशंस करने भी लग जाता है। किंग का सेकंड एडवाइसर फिलेंडर पोरेक्स के पास जाता है, लेकिन वो भी उसकी बातों को इग्नोर कर देता है। तो अब पोरेक्स का भी एक स्लेव कम एडवाइसर होता है एंड वो भी उसे हार्मोन के जैसे ही प्रवोक करता है to start a war against his brother. तो अब पोरेक्स भी उसकी बातों में आ जाता है एंड वो अपने ब्रदर के किंगडम पे अटैक कर देता है। तो अब डॉर्डन किंग को इन्फॉर्म करता है कि दोनों ब्रदर्स के बीच हेट्रेड बढ़ती जा रही है। किंग को ये सुनकर बहुत दुख होता है, लेकिन वो अब कुछ कर नहीं सकता। वो इसके सोल्यूशन के लिए एक मीटिंग भी बुलाता है, लेकिन उसमें भी कोई सोल्यूशन नहीं निकलता। वो उन दोनों में से किसी को भी पीछे हटने के लिए भी नहीं कह सकता क्योंकि वो उन दोनों को इक्वल मानता है। तो ये सब बातें वहाँ पे हो ही रही होती हैं कि उधर से एक मैसेंजर आता है एंड वो किंग को बताता है कि पोरेक्स ने अपने भाई फेरेक्स का मर्डर कर दिया। तो ये सब बातें क्वीन वेडेना भी सुन लेती है एंड उसे ये जानकर बहुत दुख होता है क्योंकि वो फेरेक्स के ज़्यादा क्लोज थी एंड वो ये डिसाइड करती है कि मैं इसकी डेथ का बदला ज़रूर लूँगी। एंड साथ ही वो कहती है कि अब से पोरेक्स उसका बेटा नहीं है, वो एक क्रिमिनल है जिसको कि उसके किए की सज़ा मिलनी चाहिए। तो अब पोरेक्स कोर्ट में किंग के सामने प्रेजेंट होता है। वो अपने क्राइम को एडमिट करता है एंड इसके लिए सॉरी भी फील करता है, लेकिन फिर भी वो अपने आप को जस्टिफाई करता है कि मैंने ये मर्डर करके सही किया क्योंकि अगर मैं उसे ना मारता तो वो मुझे मार डालता, तो मैंने अपनी लाइफ बचाने के लिए ये सब किया। किंग gorboduc बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न में है, वो डिलेमा में है कि वो पोरेक्स को माफ़ कर दे या इसे पनिश करे, लेकिन वो कोई भी फैसला नहीं कर पाता। वो बस इतना कह पाता है कि पोरेक्स को उसकी नज़रों से दूर कर दिया जाए। तो उसी रात वेडेना पोरेक्स के पास जाती है एंड उसे मार डालती है। उसे मारकर वो फेरेक्स की डेथ का बदला लेती है। तो ऐसे वन बाय वन मर्डर्स को देखकर ब्रिटेन की जनता नाराज़ हो जाती है, इसीलिए कुछ लोग queen Wedena and king Gorboduc को मार डालते हैं। तो अब ब्रिटेन के पास कोई भी रूलर नहीं बचा था, इसीलिए वहाँ पे बहुत सारे रिवोल्ट्स होना स्टार्ट हो गए। तो ऐसे फिर वहाँ पे एक सिविल वार स्टार्ट हो गई थी, लेकिन जो नोबल्स थे यानी कि अरिस्टोक्रेट्स, वो इस सिविल वार को रोकना चाहते थे क्योंकि ऐसी उनकी यूनिटी ख़त्म हो रही थी एंड फिर कोई थर्ड पार्टी आकर उन पे अटैक कर सकती थी, उन्हें गुलाम बना सकती थी। तो ऐसे ही उन्हें पता चलता है कि ड्यूक ऑफ एल्बनी एक आर्मी इकट्ठी कर रहा है ब्रिटेन पे अटैक करने के लिए।
तो जो नोबल्स होते हैं वो विद्रोह करने वालों को यानी कि रेबल्स को मार रहे थे एंड वो ये भी डिसाइड करते हैं कि वो ड्यूक ऑफ एल्बनी का डटकर सामना करेंगे। अब आता है अरोस्टस, जो कि gorboduc का काउंसलर है। वो मेडिएटर का रोल प्ले करता है, यानी कि वो कॉमन पीपल से भी बात करता है एंड गवर्नमेंट ऑफिशियल से भी। वो ये मानता है कि बातचीत करके हम इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाल लेंगे। तो अब किंग gorboduc का एक दूसरा एडवाइज़र आता है यूबुलस। वो ये कहता है कि ये सब चीज़ें रोकी जा सकती थी अगर ब्रिटेन में मोनार्क से ज़्यादा पावर्स पार्लियामेंट के पास होती तो। तो यहाँ पे प्ले राइट्स पार्लियामेंट्री सिस्टम को मोनार्की से बेटर बताना चाह रहे हैं। तो लास्ट में यूबिलस सबसे यही कहता है कि वो उम्मीद करता है कि ब्रिटेन के पास फ्यूचर में एक अच्छा पार्लियामेंट्री सिस्टम हो जिससे सभी को जस्टिस मिले। तो यहीं पे ये प्ले हो जाता है ख़त्म। अगर आपको ये समझ में आया हो then make sure to like the video and hit the subscribe button.